नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सूखे नारियल के यह आठ फायदे आपको हैरान कर देंगे। ये कैंसर से लगाकर गठिया, हृदय, कोलेस्ट्रॉल और हड्डियों को फौलाद बनाने तक चमत्कारी हैं। आज हम आपको सूखे नारियल से होने वाले आठ फायदों के बारे में बताएंगे। नारियल का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। कोई भी पूजा हो या धार्मिक समारोह, उसमें नारियल की उपस्थिति अनिवार्य मानी जाती है, नहीं तो पूजा अधूरी मानी जाती है। धार्मिक महत्व के अलावा नारियल को हम किसी न किसी रूप में अपने खाने में इस्तेमाल भी करते हैं, चाहे वो कच्चे नारियल का पानी हो या पका हुआ नारियल हो जिसकी गिरी खाते हैं, या हो सूखा नारियल जिसका इस्तेमाल पकवानों में किया जाता है। लेकिन क्या आपको सूखे नारियल के फ़ायदों के बारे में पता है? आज हम आपको बताएंगे सूखे नारियल के फ़ायदों के बारे में। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है, ऐसा इसकी धार्मिक महत्ता के साथ साथ औषधीय गुणों के कारण भी कहा जाता है। नारियल में vitamin, potassium, fibre, calcium, magnesium, vitamin और खनिज तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। नारियल कई बीमारियों के इलाज में काम आता है। नारियल में वसा और कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है, इसीलिए नारियल मोटापे से भी निजात दिलाने में मदद करता है। सूखा नारियल, जी हाँ, यह है आज का हमारा टॉपिक, आप सभी सुन रहे हैं। मजबूत होती हैं इससे हड्डियाँ। टिश्यूज में भरपूर मिनरल्स का होना ज़रूरी होता है, क्योंकि इसकी कमी हमारे शरीर के हिस्सों को नुकसान पहुंचाती है, जिससे आर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारियां हो सकती हैं। ऐसे में सूखा नारियल खाने से त्वचा, लिगामेंट्स, टेंडन्स और हड्डियों के टिश्यूज में मजबूती आती है और टिश्यूज को मिनरल्स भी मिल जाते हैं। खांसी, फेफड़ों के रोग और टीबी, आप सूखे नारियल को घिस कर बुरादा बना लें, फिर एक कप पानी में एक चौथाई कप बुरादा भिगो दें। दो घंटे बाद इसे छानकर नारियल का बुरादा निकालकर पीस लें। इसकी चटनी सी बना करके भिगोए हुए पानी में घोलकर पी जाएं। इस प्रकार इसे प्रतिदिन बार बार पीने से खांसी, फेफड़ों के रोग और टीबी में काफ़ी लाभ होता है। कैंसर में, जी हाँ, यदि आपके परिवार में किसी को पहले कैंसर था तो आपको हमेशा सतर्कता बरतनी चाहिए, खासकर महिलाओं को जिनके यहाँ ब्रेस्ट कैंसर का मामला सामने हो। वैसे कोकोनट प्रोस्टेट कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर को न होने में मदद करता है, इसीलिए आप इसे अपनी खुराक में अवश्य शामिल करें ताकि आप इससे बच सकें। मस्तिष्क स्वस्थ रहता है इससे। सूखा नारियल खाने से ब्रेन फंक्शन में सुधार होता है और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स भी बेहतर तरीके से कार्य करते हैं। ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं और इस पर एक कवर होता है जिस पर कोई भी क्षति गंभीर न्यूरोलॉजिकल समस्या को जन्म दे सकती है। नारियल में मौजूद तत्व इस हिस्से की रक्षा करते हैं। हृदय के लिए सूखे नारियल में डाइटरी फाइबर होता है जो कि हृदय को हेल्दी बनाए रखता है। जैसा कि आप जानते हैं कि पुरुष के शरीर को 38 ग्राम डाइटरी फाइबर और महिला के शरीर को 25 ग्राम डाइटरी फाइबर चाहिए होता है। ड्राई कोकोनट से शरीर की ये आवश्यकता पूरी हो जाती है। कोलेस्ट्रॉल लेवल को ये घटाता है। सूखे नारियल में हेल्दी फैट्स होते हैं जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम करता है, जिससे आर्टरीज में ब्लॉकेज के चांसेस कम हो जाते हैं और दिल भी बेहतर तरीके से कार्य करता है और दिल के दौरे का खतरा नहीं रह जाता है। गठिया को ये ठीक करता है। सूखे नारियल के सेवन से गठिया ठीक हो जाता है और दर्द से आराम मिलता है। चूँकि इसमें कई मिनरल्स होते हैं, ऐसे में ये ऊतकों को स्वस्थ रखते हैं और शरीर को हेल्दी बनाए रखते हैं। एनीमिया में शरीर में खून की कमी होना, जो कि कभी-कभी जानलेवा भी साबित होता है, सूखा नारियल खाने से एनीमिया यानी खून की कमी की बीमारी से भी राहत देता है। अक्सर महिलाओं में खून की कमी ज़्यादा होती है और वो कमज़ोर पड़ती जाती हैं और तो और शरीर में जीवाणुओं का हमला भी आराम से हो जाता है, जिससे गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। सूखे नारियल में आयरन भारी मात्रा में पाया जाता है और इसके सेवन से एनीमिया पर काबू पाने में आसानी होती है। तो आपने देखा कैसे सूखा नारियल आपके स्वस्थ शरीर के लिए कितना ज़रूरी है। स्वाद ही नहीं बल्कि गुणवत्ता से भी भरपूर है सूखा नारियल। अगर आप इसका सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बेहद कारगर साबित होगा, स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए दोस्तों। अगले एपिसोड में आप सभी से जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।